Hello friends, welcome to my channel homemaker Suman. आज हम लोग महाराष्ट्र की एक ट्रेडिशनल डिश Puran Poli बनाएंगे। बहुत ही फेमस डिश है और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। इसे वहाँ पर हर शुभ मौके पे बनाते हैं। आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
Puran Poli फ्रेंड्स चने की दाल से बनाई जाती है। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी चने की दाल को पाँच से छः घंटे पहले बहुत अच्छे से भिगो लिया था। आप भी देखें, इसी तरह से आपको भिगोना है। तो ये जो चने की दाल है, इसमें आप अगर जल्दी भिगोना चाहते हैं तो थोड़ा गुनगुना पानी इसमें मिला दें, जिससे ये जल्दी भीग जाएगी, लेकिन कम से कम पाँच घंटे आप ज़रूर भिगोएँ। अब हम इसे एक कुकर में डाल देंगे और कुकर में हम ट्रांसफ़र करके इसको जो पानी है जिसमें हमने भिगोया था उसको अलग कर देंगे। अब आप देख रहे हैं मैंने पानी अलग कर दिया था और मेजरमेंट से इसका आधा ग्लास करीब इसमें पानी हम ऐड कर देंगे। एक से डेढ़ कप आप पानी इसमें ऐड कर दें। इसका रीज़न ये है कि फ्रेंड्स इसे हमें बहुत अच्छे से पकाना है, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी हमें इसमें नहीं डालना है। अब कुकर को हम गैस पे रख देंगे और गैस पे स्टार्ट में तो हम इसे हाई फ्लेम पे रखेंगे, फिर मीडियम फ्लेम पे हम इसे चार से पाँच सीटी हम इसमें लगाएंगे, जिससे कि हमारी दाल बहुत अच्छे से पक जाए। जब तक हमारी दाल में सीटी आ रही है, आइए हम इसका डो रेडी कर लेते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे मैं गेहूं का आटा यूज़ कर रही हूँ। Puran Poli तीनों तरह से बनाई जाती है, सिर्फ मैदे से भी बनाते हैं, सिर्फ आटे से भी बनाते हैं और आटा और मैदा दोनों को मिक्स करके भी बनाते हैं। यहाँ पे मैंने दो चम्मच इसमें देसी घी ऐड कर दिया है। अब हम बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो गेहूं के आटे से बनाने से ये होता है कि थोड़ी हेल्दी रहती है और डाइजेस्ट जल्दी होती है। अब इसमें जो हम पानी ऐड करेंगे, थोड़ा गुनगुना पानी ऐड करेंगे और उसे थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। तो अब इसका जो हमें डो रेडी करना है, बहुत ही सॉफ्ट डो रेडी करना है, जैसा हम रोटी के लिए बनाते हैं उससे थोड़ा सा सॉफ्ट हो, क्योंकि हम इसमें दाल को स्टफ़ करेंगे तो वो निकले नहीं, इसलिए काफ़ी सॉफ्ट हमें डो इसका बनाना है। आप देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया हमारा डो रेडी हुआ। डो को हल्का पीला कलर देने के लिए आप इसमें केसर मिला सकते हैं या हल्की हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने नहीं डाली थी, तो आप चाहें तो इसमें ऐड कर दें। यहाँ पर पानी करीब हमारा एक कप फुल कप लग गया था और थोड़ा सा उसके अलावा एक्स्ट्रा लग गया था। अब हम इसे कवर करके एक साइड रख देंगे रेस्ट होने के लिए। तो अब देखते हैं हमारी चने की दाल में भी सीटी आ गई थी। यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट हमारी दाल बॉयल हुई है। आप देख रहे हैं इसका जो एक्स्ट्रा पानी था वो बिल्कुल सूख गया है और हमारी दाल जली भी नहीं है। इसी तरह से आप इसी रेशियो में बनाएंगे ना तो आपकी दाल बहुत अच्छे से बनेगी। हम एक स्पून से इस तरह से प्रेस करके देख लेंगे कि दाल हमारी अच्छे से बनी है कि नहीं। तो फ्रेंड्स अगर दाल थोड़ी भी कच्ची है तो आप इसको थोड़ा सा पानी और ऐड करके पका लें। आपको इसे बहुत अच्छे से कम्प्लीटली इसको पका लेना है जिससे कि इसमें गांठें ना हो, और एक हैंड मैशर से इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे मिक्स करने के लिए आप हैंड मैशर यूज़ कर लें, आप हाथों से इसको जब ये ठंडी हो जाए दाल तब आप इसको मिक्स कर सकते हैं, या आप किसी कटोरी से इसे अच्छे से दबा करके मिक्स कर लें।
चने की दाल को हमने बहुत अच्छे से मैश कर लिया। अब आगे की प्रोसेस हम करते हैं। ये जो हम रेडी कर रहे हैं इसको पूरन बोलते हैं। फ्रेंड्स, ये जो वर्ड है Puran Poli, ये दो शब्द से मिलके बना है, पूरन और पोली। तो जो पूरन है ये स्टफिंग को बोलते हैं और पोली है जिसमें हम स्टफ़ करते हैं उसको बोलते हैं। तो इसको रेडी करने के लिए यहाँ पे मैंने फ्राइंग पैन को यूज़ किया है और इसमें हमें पाँच से छः चम्मच करीब घी इसमें अच्छे से ऐड कर देना है। जितना घी आप अच्छा डालेंगे उससे सॉफ्ट बहुत होगी और दाल हमारी अच्छे से फ्राई हो जाएगी। और गैस की फ्लेम को आपको स्लो पे रखना है। धीरे धीरे इसे हमें खूब अच्छे से मैश करते हुए इसे थोड़ा सा हमें एक से दो मिनट के लिए पकाना है। उसके बाद अब हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो गुड़ है, आपको गुड़ जो लेना है सॉफ्ट वाला गुड़ लेना है और बहुत ज़्यादा कैरमलाइज गुड़ ना लें, हल्के कलर का गुड़ लें। और जितनी दाल हमने यूज़ की थी उतना ही हमें गुड़ लेना है। ये इसका एक बहुत ही अच्छा रेसियो होता है ट्रेडिशनल जो Puran Poli बनाई जाती है उसका। और अगर आप मीठा कम खाते हैं तो थोड़ा सा आप कम कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी थोड़ा छोड़ दिया था। यहाँ पे हमें गैस की फ्लेम को लो पर रखना है और इसे खूब अच्छे से मिक्स करते हुए, यानी कि गुड़ को हम दाल में मिलाते हुए इसे बहुत अच्छे से हम मिक्स करेंगे और साथ ही हम इसे मैश भी करते जाएंगे, जिससे कि अगर एक दो दाना रह भी गया चने की दाल का तो वो अच्छे से मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें इसका बिल्कुल सॉफ्ट हमें इसकी स्टफिंग बनानी है और आप आप देख रहे हैं कि बिल्कुल परफेक्ट हमारी दाल थी, ज़्यादा पानी नहीं था। लेकिन अगर आपकी दाल में थोड़ा पानी ज़्यादा है तो आप इसको पहले सुखा लें। तो आप इस तरह से खूब अच्छे से पका लें इसको गुड़ के साथ और इसे धीरे धीरे सुखा लें। अब हम इसमें करीब 10 से 12 मिनट हमने इसे सुखा लिया था। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैंने जायफल के पाउडर को ऐड किया वन थर्ड स्पून। इसके साथ ही हम इसमें सफ़ेद इलायची के पाउडर को ऐड करेंगे, ये भी आप वन थर्ड स्पून ले लें। अब हम इसमें थोड़ा सा अदरक का पाउडर यानी सौंठ जिसको बोलते हैं, जिंजर पाउडर, उसको भी डालेंगे। करीब हाफ टेबल स्पून इसको ले लें। ये तीनों मसाले इसमें ज़रूर डाले जाते हैं। और फ्रेंड्स, आप चाहें तो थोड़ा सा नारियल का बूरा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम इन सभी मसालों को खूब अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक बार फिर से हम इसे इस तरह से चला के देख लेंगे कि कहीं कोई दाना अगर रह गया हो तो वो भी हम बहुत अच्छे से इसे प्रेस करते हुए अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। अब आप देख रहे हैं बहुत ही स्मूथ हमारा इसका स्टफिंग रेडी हो रहा है, जो हमारा पूरन रेडी हुआ है। अब एक धीरे धीरे ये ड्राई हो जाएगी और ये अपने तली को इसको छोड़ना स्टार्ट कर देगी। आप देख रहे हैं ये कलेक्ट होने लगी है। तो अब हमारा पूरन बन के बिल्कुल रेडी है। तो इसे हमने पहले तो दस से बारह मिनट पकाया, उसके बाद हमने इसे पाँच मिनट और स्लो फ्लेम पे हमने इसको पकाया था। अब बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे गैस से उतार देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। थोड़ा सा आप इस तरह से चला लें इसको, जिससे ये जल्दी ठंडा हो जाए। और जो हमारा स्टफिंग इसके बॉटम में थोड़ी बहुत स्टिक हो गई है उसको हम स्क्रैप नहीं करेंगे, इसे हम बिल्कुल नहीं छुड़ाएंगे, नहीं तो क्या होगा कि छोटी छोटी गांठें इसमें दिखेंगी, वो अच्छी नहीं लगेंगी। अब हम इसे एक दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर देंगे और थोड़ा ठंडे होने के लिए एक साइड रख देंगे।
स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है, पूरन हमारा तैयार है। तो आइए अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आटे को थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। तो आप देख रहे हैं कि डो हमारा भी बहुत अच्छा बना है। तो इसकी छोटी सी हमें लोई ले लेनी है, जितनी हमें रोटी बनाते हैं उतनी बड़ी आप लोई ले लें। वैसे तो जो Puran Poli होती है, जो ट्रेडिशनल होती हैं, वो थोड़ी बड़ी बनाई जाती हैं। जो दादी माँ के हाथ की होती हैं वो लोग थोड़ा बड़े साइज़ में बनाते हैं, तो वो तो बहुत ही परफेक्ट बनाते हैं, लेकिन हम भी ट्राई कर रहे हैं, हमारी भी बहुत अच्छी बनेगी। तो हम इसे मीडियम साइज़ की बनाएंगे, रोटी के साइज़ की। तो इसकी जो बॉल बॉल लेंगे हम, वो जो हम पूड़ी बनाते हैं उतनी बड़ी आप इसकी जो पूरन मसाला है इसका स्टफिंग उसकी बॉल ले लें और इस तरह से आटे में थोड़ा सा गोल घुमाते हुए इसे स्टफ़ कर दें। जिस तरह से हम कचौड़ी वगैरह बनाते हैं या आलू के पराठे बनाते हैं, उस तरह से हम इसे इसमें भर देंगे। अब इसे दोनों हथेली में बीच में रख के अच्छे से रोल गोल घुमा दें, जिससे कि ये बिल्कुल सील हो जाए, इसके अंदर से स्टफिंग ना निकले। तो अब इसे थोड़ा सा आटा इसमें लगा करके हम इस तरह से रेडी कर लेंगे। एक और बना के मैं आपको दिखाती हूँ। पहले तो हम इसे आटे को थोड़ा सा फैला लेंगे, दबा लेंगे और इसमें हम बीच में इस बॉल को, स्टफिंग की बॉल को रख के चारों तरफ से आप इस तरह से प्लीट्स बनाते हुए इसे थोड़ा दबा लें और जो एक्स्ट्रा आटा है उसको निकाल दें, अगर कम है तो उसमें प्रेस करके अच्छे से दबा दें। अगर आपने आटा सही गूंदा है, जो सॉफ्ट आपको रखना था वैसा, और आपने स्टफिंग अच्छी बनाई है, तो ये बिल्कुल भी नहीं बाहर निकलेगा जो मसाला हमने इसमें भरा है। अब हम इसे हल्के हाथ से इसे बेलेंगे। अब हम इसे थोड़ा पतला बेलेंगे। आप चाहें तो थोड़ा बीच में आटा और इसमें स्प्रेड करके अच्छे से बेल लें। थोड़ा पतला बेलने से अच्छी लगती हैं खाने में और बहुत ही सॉफ्ट रहती हैं। तवा भी हमारा गर्म हो गया है, तो हम इसे इस तवे पे रख देंगे सेकने के लिए। तो इसे पहली बार में तो आप थोड़ा जल्दी इसको फ्लिप कर दें। तो सेकंड, जब हम सेकंड बार तभी फ्लिप करेंगे जब नीचे से थोड़ी और अच्छे से पक जाएगी। तब तक हम लाइए अपनी दूसरी Puran Poli को भी बेल लेते हैं। तो आप देख रहे हैं कि दूसरी साइड बहुत अच्छे से ये ब्राउन हो गई है। तो अब इसमें छोटे-छोटे से स्पॉट्स आ जाएं तभी हम इसे इसको फ्लिप कर देना और घी लगा करके हम इसे सेक लेंगे। देसी घी में आप बनाएं, देसी घी में बहुत अच्छी लगती है खाने में। और ये बिल्कुल रेडी है। आप देख रहे हैं दोनों साइड से हमने इसे बहुत अच्छे से इसको सेक लिया है। दूसरी जो हमने बेली थी उसको भी हम सेक लेते हैं। इसे भी आप इसी तरह से बना लें। तो आप देख रहे हैं कि बहुत अच्छे से ये सिकी है और बहुत ज़्यादा नहीं हमें इसे क्रंची करना है, बस सॉफ्ट सी आप इसको बना लें और इसे फ्लिप करके दोनों तरफ से हम अच्छे से इसमें घी लगा देंगे। ये भी हमारी रेडी हो गई है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारी Puran Poli कितनी सॉफ्ट बनी है। इसकी जो स्टफिंग है बहुत ही अच्छे से इसमें मिक्स हो गई है, बिल्कुल भी बाहर नहीं आई है। वैसे तो इसे आमटी के साथ, घी के साथ, दूध के साथ सर्व करते हैं। आप चाहें तो इसे स्पाइसी किसी सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप इसे अचार के साथ बहुत अच्छी लगती है खाने में। आप अचार के साथ बच्चों को दीजिए और बच्चों को तो वैसे भी बहुत अच्छी लगती है, आप वैसे भी उनको दे सकते हैं।
फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। मैं मिलती हूँ आपसे फिर से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।